Hello friend, welcome to our channel. तो आज का हमारा विषय रहने वाला है mba के ऊपर। अगर आप graduation पूरा कर चुके हैं और आगे पढ़ना चाहते हैं तो आपको mba के बारे में अवश्य जानकारी होना चाहिए। आज हम इस वीडियो में mba क्या है और इसे कैसे पूरा करें आपको जानकारी देंगे और mba से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी आपको दिया जाएगा, जैसे कि आप mba कैसे कर सकते हैं, कब कर सकते हैं और इसकी फीस क्या है और mba करने के बाद रोजगार के अवसर। तो इसके ऊपर आज हम पूरा डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले हम जानते हैं mba kya hota hai. mba यानी मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि एक दो वर्षीय बहुत ही प्रतिष्ठित पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है। तो mba करने के दौरान आप बिजनेस मैनेजमेंट के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। यहाँ आप सीखते हैं कि एक व्यापार को कैसे सफल बनाया जाए। तो बिजनेस करने के तरीके, बिजनेस से जुड़ी कई महत्वपूर्ण जानकारी आप mba से प्राप्त कर सकते हैं। mba कई क्षेत्रों में होता है, जैसे कि बैंकिंग हो गया, आपका फाइनेंस हो गया, आपका मार्केटिंग हो गया, आपका रिटेल हो गया, आपका फॉरेन हो गया और कल्चर। तो आप जिस भी क्षेत्र में रुचि रखते हैं आप उस क्षेत्र में mba कर सकते हैं। mba करने से पहले आपको प्रवेश परीक्षाओं से होकर गुजरना होता है, जो कोई तरह भी हो सकता है। तो इसके जानकारी हम आगे बोलेंगे, जैसे कि mba कौन कर सकता है। कई लोगों में धारणा होती है कि mba तो बिजनेस से जुड़े लोगों ही कर लेते हैं या फिर इसे सिर्फ वही लोग कर सकते हैं जिनका खुद का बिजनेस हो, पर ऐसा नहीं है। mba एक बिजनेस से जुड़ा कोर्स जरूर है, पर इसे कोई भी कर सकता है। तो यदि आपका कोई फैमिली बिजनेस नहीं भी है तो आप mba करके किसी बड़े कंपनी में भी मैनेजर या फिर इससे बड़े पदों पर भी नौकरी पा सकते हैं। उसके बाद हम जानेंगे कि mba के लिए शैक्षणिक आपका योग्यता क्या होता है और प्रवेश परीक्षा कैसे दिया जाता है। यदि आप mba करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम पचास परसेंट अंकों के साथ आपको ग्रेजुएशन करना जरूरी है। इसके अलावा आपको mba में एडमिशन लेने के लिए प्रवेश परीक्षाओं में सफल होना जरूरी है। जैसे कि हमारे देश में कैट एक प्रतिष्ठित प्रवेश परीक्षा है जिससे आप mba कॉलेज में प्रवेश पा सकते हैं। इसके अलावा C M A T, XAT, MAT, G M A T, N M A T, तो इसके अलावा कुछ अन्य प्रवेश परीक्षाओं के माध्यम से आप mba में प्रवेश पाया जा सकता है। तो कुछ कॉलेज में mba में प्रवेश के लिए कुछ शर्तों के अलावा एक या दो वर्षों का किसी कंपनी में कार्य अनुभव भी मांगा जाता है। तो बारहवीं के बाद आप mba करना चाहते हैं, जी हाँ, आप बारहवीं के बाद भी सीधे mba भी कर सकते हैं, जो कि पाँच साल का पाठ्यक्रम होता है, जिसमें बीबीए उसके साथ साथ mba भी होता है, किंतु यह सुविधा कुछ ही यूनिवर्सिटी में पाया जाता है। उसके बाद हम जानेंगे mba का कुछ क्षेत्र, जैसे कि हमारे देश में कई सारे क्षेत्र जो कि स्ट्रीम्स में जैसे कि mba आप कर सकते हैं, जिनमें कुछ प्रमुख स्ट्रीम के बारे में मैं बताऊंगा, जो कि ह्यूमन रिसोर्स, जो कि एच आर। तो ह्यूमन रिसोर्स और मानव संसाधन जिसको हम बोलते हैं, जहां आप कंपनियों में कर्मचारी अधिकारी की भर्ती, स्टाफ से काम करना या फिर सैलरी, लीव आदि प्रबंधन सीखेंगे। उसके बाद जानेंगे बैंकिंग। यदि आप किसी बैंक में अच्छे पद पर कार्य करना चाहते हैं तो आपके लिए यह एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। उसके बाद फाइनेंस, तो बैंकिंग की ही तरह फाइनेंस का भी मार्केट काफ़ी बड़ा है। पिछले कुछ सालों में ऐसे में इस क्षेत्र में एम बी ए करना भी सही साबित हो सकता है। उसके बाद हम जानेंगे I T, information technology. इस क्षेत्र में आप I T जगत के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद जानेंगे मार्केट। इस क्षेत्र में जॉब की अपार संभावनाएं, यदि आप किसी को प्रभावित करने की क्षमता है तो आप आपको एक अच्छा क्षेत्र चुनना चाहिए। तो एम बी ए कहाँ से करें? अगर आप Indian Institute of Management I I M देश में इंदौर, आपका अहमदाबाद या फिर बेंगलोर, कोलकाता या फिर लखनऊ में स्थित है, जो आप एम बी ए करने के लिए बेस्ट है। किंतु यहाँ पर प्रवेश पाना आसान नहीं है, इसके लिए आपको बहुत परिश्रम करना पड़ेगा। तो आई I am के अलावा और भी कई सारी यूनिवर्सिटी है जहाँ से आप एम बी ए कर सकते हैं। आप अपने शहर का नाम आ, कमेंट में लिखिए, आपको आपके नज़दीकी एम बी ए कॉलेज की जानकारी प्रदान के लिए मैं पूरा प्रयास करूँगा। अब जानेंगे एम बी ए से जुड़े कुछ सवाल और जवाब, जैसे कि एम बी ए की फ़ीस कितना होती है। एम बी ए की फ़ीस तकरीबन एक लाख से प्रारंभ होता है और दस से बारह लाख तक भी हो सकता है, जो निर्भर करता है आप किस कॉलेज में प्रवेश ले रहे हैं। आपका दूसरा प्रश्न ये सब हो सकता है कि एम बी ए कितने समय का होता है। यदि आप फुल टाइम एम बी ए करते हैं तो इसमें कुल चार सेमेस्टर होती है, जो छः महीने में छः महीने में एक होता है। उसके बाद जानिए एम बी ए करने के बाद salary कितनी मिलती है। यह निर्भर करता है कि आपके काम पर। वैसे शुरुआत में तीन से चार लाख हर साल salary हो सकती है यदि आप किसी अच्छी कंपनी में पोस्टेड होते हैं तो। क्या एम बी ए हिंदी माध्यम से होता है? कई सारे हिंदी माध्यम के छात्रों का यह सवाल होता है कि क्या एम बी ए हिंदी माध्यम में हो सकता है। पर आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, एम बी ए एक बहुत बड़ी डिग्री है जो हिंदी में लेना संभव नहीं है। अगर कोई एम बी ए हिंदी माध्यम से होता है तो उसका बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है। इसलिए मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप अपनी पहले इंग्लिश सुधारें, फिर एम बी ए करने के बारे में विचार करें। दोस्तों, आज की हमारा वीडियो एम बी ए क्या हो इसकी पूरी जानकारी हिंदी में इतना ही। हम जल्द ही आपको अपनी अगली वीडियो में कुछ और जानकारी देने के प्रयास करेंगे। अगर हमको इसका वीडियो अच्छा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप फ्रेंड के साथ share करें। आज तक इतना ही। जय हिंद, जय भारत।